गर्मियों के लिए खास आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी एकदम market style classic royal falooda, बिल्कुल सिंपल स्टेप्स के साथ। बहुत आसान सी रेसिपी है, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलकर बनाते हैं Royal Falooda. तो जिसके लिए सबसे पहले जेली बनाएंगे, तो मैंने यहाँ पर जेली क्रिस्टल मिक्स का इस तरह का एक पैकेट लिया है। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है। इस पैकेट में ना दो तरह के पाउडर्स आते हैं, दोनों ही पाउडर्स को हम इस तरह से एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैंने यहाँ पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो रास्पबेरी या अपनी मनपसंद फ्लेवर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही पाउडर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हमें इसमें ऐड करना है गर्म पानी। इस तरह का बॉइलिंग हॉट वाटर हमें इसमें ऐड करना है, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो जेली क्रिस्टल मिक्स है वो मेल्ट नहीं होंगे और जेली अच्छे से सेट नहीं हो पाएगी। जेली मिक्स के पैकेट के ऊपर सारी इंस्ट्रक्शन दी हुई होती है, उस इंस्ट्रक्शन के हिसाब से अगर जेली बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट सेट हो जाएगी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक जो ग्रेन्यूल्स है वो पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। बाद में हमें इसे तीन से चार घंटे के लिए साइड पर रख देना है ताकि जो जेली है वो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए। ये रूम टेम्परेचर पर भी काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगी और आप चाहें तो आप इसे रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं। चलिए आगे की प्रोसेस देखते हैं। तो अगला स्टेप है दूध को बॉईल करने का। तो मैंने यहाँ पर लिया है सेवन फिफ्टी एम एल जितना फुल फैट मिल्क। इसे हमें रिड्यूस नहीं करना है, बस इसमें अच्छे से पाँच छः उबाल आ जाए ना उतना ही हम इसे गर्म करेंगे। और तब तक आप मुझे कमेंट्स में ये बता दीजिए आप कौन सी सिटी या कंट्री से इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे जानकर बेहद खुशी होगी। मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए अब आप देख सकते हैं दूध में उबाल आना शुरू हो चुका है। इस टाइम पर अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन चम्मच जितनी चीनी। चीनी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करनी है क्योंकि falooda में आगे चल के हम इसमें रोज़ सिरप ऐड करेंगे, जेली जाएगी, आइसक्रीम भी जाएगा, तो ज़्यादा शक्कर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चीनी ऐड करने के बाद इसे करीबन एक या डेढ़ मिनट के लिए और बॉईल करेंगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। बाद में गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर पे आ जाने के बाद इस दूध को कम से कम दो से तीन घंटे के लिए रेफ्रिजरेट ज़रूर करें ताकि जो टेस्ट है falooda का वो बेहतर आए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमें तैयार करनी है falooda सेव। तो जिसके लिए एक पैन में मैं यहाँ पर ले रही हूँ पानी। पानी जब अच्छे से बॉयल होने लगे उस टाइम पर उसमें हम ऐड कर देंगे falooda सेव को। ये falooda सेव कोई भी ग्रॉसरी स्टोर, डिपार्टमेंटल स्टोर या तो ऑनलाइन भी बहुत ही इजीली अवेलेबल है। वैसे इस सेव को आप घर पर भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है इसकी। इसकी रेसिपी देखेंगे किसी दिन और वीडियो में। करीबन सात मिनट के बाद हम सेव को चेक कर लेंगे। ये काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। ये सेव ना बहुत ही अच्छे से टूट जानी चाहिए। ये देखिए, लेकिन सेम टाइम हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना भी नहीं है, नहीं तो वो चिपचिपी हो जाएगी। falooda सेव का जो भी एक्सेस पानी है हमें उसे छान लेना है और छानने के बाद इसके ऊपर डाल देंगे हम ठंडा पानी, ताकि जो कुकिंग प्रोसेस है वो भी बंद हो जाए और सेव हमारी खिली खिली सी रहे। कुछ देर के बाद अगर आपको लगे कि सेव चिपक रही है तो एक बार फिर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दीजिएगा, सेव का टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप है सब्जा सीड्स को भिगोने का, तो जिसके लिए मैं ले रही हूँ दो चम्मच जितने सब्जा सीड्स। अब उसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला पानी है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और बाद में इसे करीबन 20 से 25 मिनट के लिए साइड में रख देंगे, ताकि ये बहुत ही अच्छे से भीग के फूल जाएंगे और इसकी साइज़ ना एकदम डबल हो जाएगी। बाद में हम इसे भी रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। ध्यान रहे falooda सर्व करने से पहले सारे ही इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से चिल्ड कर लें। सर्व करने के लिए एक ग्लास में हम लेंगे चार बड़ी चम्मच जितना रोज़ सिरप। आप चाहे तो रूह अफ़ज़ा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में हम इसमें डालेंगे सोक किए हुए सब्जा सीड्स, जो बहुत ही अच्छे से सोक होकर फूल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे falooda सेव, थोड़ी सी जेली डालेंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एकदम चिल्ड किया हुआ मिल्क। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाद में हम इसे गार्निश करेंगे वेनिला आइसक्रीम के साथ। आप चाहे तो कुल्फ़ी भी ऐड कर सकते हैं। ऊपर से डाल देंगे थोड़ी सी टूटी फूटी, थोड़े से कटे हुए बादाम और चेरी। तो बताइए, मुझे लग रहा है ना एकदम ज़बरदस्त मार्केट वाला falooda. तो इन गर्मियों में आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ कमेंट्स में शेयर करना मत भूलिएगा। रेसिपी और वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, take care.